सिद्धार्थ की चाय वाली फाइट बहुत ज़्यादा यादगार रही थी, आज भी लोग उसकी बात करते हैं। लेकिन कई लोगों को ये फाइट फाइट की वजह से नहीं, Sidnaaz मोमेंट की वजह से भी याद है। यादगार फाइट में मिले थे यादगार Sidnaaz मोमेंट, और उसके बाद हुआ था, फाइट के बाद हुआ था हमारे Sidnaaz का पैचअप। तो वही मोमेंट्स मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। तो गाइज़ आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। और गाइज़ आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो गाइज़ यहाँ पर फाइट के बाद होता है गुब्बारे वाला टास्क। तो सिद्धार्थ गुब्बारा फोड़ते हैं सबसे पहले शहनाज का और कहते हैं इसे लगता है कि सिर्फ यही हर्ट होती है, हर्ट मैं भी होता हूँ। तो जिस हक से सिद्धार्थ ने ये कहा था और जो बॉडी लैंग्वेज के साथ कहा था ना, सबका जो रिएक्शन होता है ना, आसपास जो भी लोग बैठे थे सभी घर वालों का रिएक्शन होता है ओ, मतलब उस घर में ना सबको पता था सिद्धार्थ और शहनाज के रिलेशन के बारे में, लेकिन वो लोग फूट डालने से बाज नहीं आते थे, इन लोगों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट करने से बाज नहीं आते थे। हालांकि सब इनके रिश्ते के बारे में जानते थे और बाहर आके भी लोगों ने यही क्रिएट करने की कोशिश की थी मीडिया में अनाप शनाप बातें बोलकर। खैर हम हमारे Sidnaaz Moments देखते हैं। अब उसके बाद क्या होता है, सलमान सर वहाँ से चले जाते हैं तो सिद्धार्थ उठकर अंदर आ जाता है, खाना खाने आता है। इतने में शहनाज आती है सिद्धार्थ से बात करने के लिए और सिद्धार्थ से कहती है क्यों कर रहा है तू ऐसा, पता है तू ऐसे करता है तो Sidharth Shukla नहीं शुक्ले लग रहा है। तो सिद्धार्थ कहता है ओ my God औरत। तो शहनाज कहती है अह, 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 ऐसे करके सिद्धार्थ को हक कर लेती है और सिद्धार्थ भी शहनाज को पकड़कर उसे हक कर लेता है। अब यहाँ पर शहनाज ने ज़्यादा मनाया भी नहीं सिद्धार्थ को, लेकिन सिद्धार्थ झट से मान जाता है, एक हक से मान जाता है, क्योंकि शहनाज से ज़्यादा सिद्धार्थ भी चाहता था कि ये पैचअप हो जाए, क्योंकि दूरी बर्दाश्त सिद्धार्थ से भी नहीं हो रही थी। तो सिद्धार्थ भी चाहता था कि हक कर लें हम एक दूसरे को और इस मिसअंडरस्टैंडिंग को दूर कर लें। सिद्धार्थ की अग्रेशन बहुत ज़्यादा तभी बाहर आती है जब शहनाज से दूरी बढ़ जाती है, और यहाँ पर शहनाज से दूरी अब सिद्धार्थ बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था। फाइट में सिद्धार्थ को कोई भी संभाल नहीं पा रहा था, ये तो आपने देखा ही था। अरहान की जिस तरह से सिद्धार्थ ने कॉलर पट-, पकड़ी थी, क्योंकि अरहान ने उस पर चाय फेंकी थी, रश्मि ने चाय फेंकी थी, तो सिद्धार्थ बहुत ज़्यादा गुस्से में आ चुका था और कोई भी सिद्धार्थ को संभाल नहीं पा रहा था, कोई अरहान की कॉलर तक नहीं छोड़ा पा रहा था। तब शहनाज आगे आई और शहनाज ने संभाला सिद्धार्थ को। तब आरती भी बहुत ज़्यादा कोशिश कर रही थी बीच में आकर सिद्धार्थ को हटाने की, लेकिन आरती को तो सिद्धार्थ ने आने ही नहीं दिया। लेकिन शहनाज, शहनाज पूरे हक के साथ सिद्धार्थ को हक कर कर वहाँ पर खड़ी हुई थी। हालांकि शहनाज को भी बहुत बार हटाया सिद्धार्थ ने, एक या दो बार हटाने की कोशिश की, लेकिन शहनाज पूरे टाइम हक करके सिद्धार्थ को खड़ी हुई थी। उसके बाद सिद्धार्थ ने भी फिर शहनाज को नहीं हटाया और बाकी लोग फिर धीरे-धीरे बीच में आने लगे और इन दोनों को छुड़ाया, सिद्धार्थ को वहाँ से हटाया, सिद्धार्थ को शांत कराया। सिद्धार्थ का गुस्सा अगर कोई कम कर सकता है तो वो सिर्फ शहनाज है। शहनाज का एक हग, शहनाज का एक टच सिद्धार्थ के अग्रेशन को कम कर देता है। और ये सब हम ही तो क्या, सिद्धार्थ भी बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। सिद्धार्थ उस समय शहनाज को हटा तो रहा था, लेकिन कहीं ना कहीं वो चाहता भी था कि तू यहीं रह, मुझे हग करके यहाँ पे खड़ी रह, नहीं तो आज पता नहीं क्या हो जाएगा, क्योंकि सिद्धार्थ बहुत ज़्यादा गुस्से में आ चुका था। एक तो शहनाज से लड़ाई हो रखी थी, ऊपर से इस तरह की चीज़ें रश्मि और अरहान कर रहे थे, जिससे कि अग्रेशन बहुत ज़्यादा हो चुका था यहाँ पर। और सिद्धार्थ को शांत कराया, धीरे-धीरे शांत कराया शहनाज ने। अब यहाँ पर सिद्धार्थ और शहनाज दोनों बैठकर बातें करते हैं, तब सिद्धार्थ शहनाज को बहुत समझाता है और उसके साथ ही सिद्धार्थ के दिल की बातें यहाँ पर सामने आ जाती है। सिद्धार्थ कन्फेस करता है बहुत सारी चीज़ें। सिद्धार्थ यहाँ पर शहनाज से कहता है, ये जो टास्क था ना, जो तुझे मजाक लग रहा था, मस्ती लग रहा था, लेकिन ये मजाक नहीं था, ये था तुझे नीचा दिखाना और तू नीचा दिख रही थी। तू किसी के साइड जा, मुझे उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जब कोई तुझे नीचा दिखाता है, कोई तुझे इस्तेमाल करता है, तो ये मैं नहीं देख सकता। ये देखकर मेरा खून खौल रहा था और मुझे गुस्सा आ रहा था। कोई तुझे नीचा दिखाए, कोई तुझे इस्तेमाल करे, ये देखकर मेरा खून खौल रहा था और मुझे गुस्सा आता है ये सब देखकर। यहाँ पर सिद्धार्थ ने अपने दिल की सारी बातें बोल दी थी। वो सिद्धार्थ जो कभी दिल की बातें ज़बान पर नहीं आने देता, लेकिन इस समय अपनी फीलिंग्स इस तरह से दिखाई सिद्धार्थ ने, शहनाज से सब कुछ कह कहा उन्होंने। यहाँ पर शहनाज सिद्धार्थ से कहती है सॉरी, और वो सिद्धार्थ का हाथ टाइटली पकड़ कर वहाँ बैठ जाती है। यहाँ पर सिद्धार्थ ने बोला, कोई तुझे नीचा दिखाएगा तो मुझे फ़र्क पड़ता है, कोई तेरा इस्तेमाल करेगा तो मुझे फ़र्क पड़ता है। क्यों पड़ता था सिद्धार्थ को इतना फ़र्क शहनाज से? और भी तो थे ना लोग इसकी टीम में, आरती थी, लेकिन सिद्धार्थ को आरती के लिए कभी भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। उसे कोई नीचा दिखाए, उसे किसी का साथ झगड़ा हो, उसे कभी फ़र्क ही नहीं पड़ा। ना ही सिद्धार्थ ने आरती को कभी बोला कि तुम इस टीम में हो या उस टीम में हो, कभी कुछ नहीं बोला। लेकिन सिद्धार्थ को सिर्फ एक शख्स से फ़र्क पड़ता था, वो है शहनाज। शहनाज को कोई नीचा दिखाए सिद्धार्थ बर्दाश्त नहीं कर पाता था। शहनाज भी बहुत सारे लोगों की हर बात जानती थी, लेकिन वो ले, let go कर देती थी चीज़ों को, वो चीज़ों को पकड़ के नहीं बैठती थी। चल किसी ने ढंग से बात कर ली तो कर लो यार, क्या फ़र्क पड़ता है, ये शहनाज है। और सिद्धार्थ ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर पाता था कि शहनाज का कोई इस्तेमाल करे। शहनाज को बहुत ज़्यादा समझाता था सिद्धार्थ।
और ये बात शहनाज ने भी बोली, खुद Salmankhan से बोली थी कि Salmankhan ने जब शहनाज को समझाया था तब शहनाज ने ये चीज़ें सबके सामने बोली कि जो आप मुझे आज समझा रहे हो वो सिद्धार्थ ने मुझे बहुत समझाया, रोज़ ही समझाता है। तो सिद्धार्थ शहनाज को बहुत समझाता था, बहुत समझता था और शहनाज जब जब सिद्धार्थ को टच करती थी, सिद्धार्थ को हक लग, हक करती थी, सिद्धार्थ का गुस्सा छू मंतर हो जाता था। ये है इन दोनों की अंडरस्टैंडिंग, एक इमोशनल बंदी और एक बंदा लॉजिकल और बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट। ये है हमारे Sidnaaz की जोड़ी। इतना प्योर लव, इतनी प्यारी बॉन्डिंग जो हमारे दिलों में हमेशा घर करके रहेगी और हम सब Sidnaaz की प्यारी दुनिया में हमेशा ही रहना चाहते हैं। यहाँ पर हमने देखा कि चाय वाली फ़ाइट के बाद हमारे Sidnaaz का प्यारा सा पैचअप, ये मोमेंट बहुत ही ज़्यादा क्यूट लगा, बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगा। सिद्धार्थ को सिर्फ शहनाज से फ़र्क पड़ता है। सिद्धार्थ को अगर कोई शांत करा सकता है, गुस्से को छू मंतर करा सकता है, तो वो सिर्फ शहनाज है। और शहनाज सिर्फ सिद्धार्थ के लिए ही ऐसा करती है, बाकी किसी की फ़ाइट में कभी बीच में नहीं आती है। ये है हमारे Sidnaaz, ये है हमारे Sidnaaz का सच्चा प्यार, सच्चा रिश्ता, सच्चा बॉन्ड। वो सिद्धार्थ जो कभी अपनी बातों को ज़बान पर नहीं लाता, लेकिन आज काफ़ी कुछ कहा उन्होंने शहनाज से, अपनी दिल की फीलिंग्स बताई और शहनाज ने सब कुछ समझ लिया, सिद्धार्थ की हर बात समझ ली। ये है हमारे Sidnaaz के बीच की अंडरस्टैंडिंग। तो ये Sidnaaz का प्यारा सा पैचअप और Sidnaaz का प्यारा सा मोमेंट आज मैंने आपके साथ शेयर किया। गाइस, आपको कैसा लगा comment करके मुझे ज़रूर बताइएगा। मेरी वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आप तक पहुँचेंगे जल्द से जल्द। और गाइस अपना ध्यान रखिएगा। Thanks for watching guys.